नमस्कार दोस्तों, मेरे इस मंच पर मैं Abhisar sharma आपका स्वागत करता हूं इस अपील के साथ कि मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कीजिए और उस बेल आइकन को दबाइए ताकि जैसे ही कोई शो करूं सीधे आपके मोबाइल फोन तक पहुंच जाए। आज आपके सामने इन तीन चेहरों पर गौर कीजिए। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ, कांग्रेस की नेता priyanka gandhi वाड्रा और samajwadi party सुप्रीमो akhilesh yadav. आज ये तीनों मैदान में थे दोस्तों। मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जौनपुर में थे, priyanka gandhi वाड्रा महोबा में थी और hardoi में थे akhilesh yadav. आज मैं इन तीनों की बात आपके सामने रखने वाला हूं और मैं आपसे पूछने वाला हूं कि दरअसल इन तीनों में से मुद्दे की बात कौन कर रहा है। मैं जानता हूं आपके जहन में सवाल है कि मायावती जी कहां हैं। यही सवाल मैं भी पूछ रहा हूं, मायावती जी कहां हैं, क्यों नदारद हैं। मगर मैं शुरुआत करना चाहूंगा दोस्तों akhilesh yadav के साथ। akhilesh yadav ने आज अपने भाषण में प्रदेश की जनता, प्रदेश के किसानों को याद दिलाया लखीमपुर खीरी की उस घटना को। किसान तो सिर्फ आंदोलन कर रहे थे, मगर उन्हें रौंद कर चला गया वो शख्स जिसका पिता केंद्र में मंत्री है और आज तक उस शख्स को नहीं हटाया गया। akhilesh yadav ने कहा कि उसे हटाएंगे भी तो कैसे, क्योंकि वो शख्स जो है वो उसी मंच पर दिखाई देता है जहां अमित शाह और yogi adityanath हैं। किस तरह से akhilesh yadav ने हमला किया अजय मिश्रा के ऊपर केंद्र सरकार और yogi adityanath पर, सुनिए।
कौन भूल जाएगा किसान भाई जो हमने आंदोलन को लेकर के, अपनी मांगों को लेकर के गए थे, पीछे से आई गाड़ी और कुचल करके चली गई, और आज भी गृह राज्य मंत्री हटाए नहीं गए हैं। सोचो अगर गृह राज्य मंत्री बड़े-बड़े मंत्रियों के साथ खड़े होंगे, मुख्यमंत्रियों के साथ खड़े होंगे तो कौन न्याय देगा?
आप जानते हैं मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के पास भी स्वर्णिम मौका था कि सरकार ने तीन कानून वापस लिए हैं। उनके पास एक और स्वर्णिम मौका था कि किसानों ने अपने आंदोलन को स्थगित कर दिया है, क्योंकि इसी सोमवार को सरकार नए सिरे से एक बिल ला रही है जिसके जरिए उस कानून को वापस लेने की प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। इस बात का जिक्र कर सकते थे yogi adityanath एक उपलब्धि के तौर पर, मगर वो भी जानते हैं कि उन्हें किसान के मुद्दे पर वोट नहीं मिलने वाला है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उन्हें वोट मिलेगा तो ले दे के वही जिन्ना हिंदू मुसलमान के मुद्दे पर। और मानो वो अपना जिन्ना राग जो है अलापना नहीं छोड़ रहे, जौनपुर के अंदर भी उन्हें जिन्ना की याद आ गई। अब हर रैली में वो जिन्ना का राग अलापते हैं जो अपने आप में बहुत ही हास्यास्पद होता जा रहा है। किसान का जिक्र नहीं करेंगे, जिन्ना का जिक्र करेंगे। सुनिए दोस्तों,
और भाइयों बहनों, जो ये दंगाई हैं, जिन्ना के अनुयायी हैं, ये गन्ने की मिठास को क्या समझ पाएंगे?
अब बात करते हैं akhilesh yadav की फिर से दोस्तों। akhilesh yadav ने जिक्र किया पुलिस का, उन्होंने जिक्र किया दलित बेटी का जिसके साथ दुष्कर्म हुआ था हाथरस में, और पुलिस के रवैये की। उन्होंने कहा कि जब मैं सत्ता में था तब पुलिस के लिए एक नंबर बनाया गया था, 100 नंबर। पुलिस आ भी जाती थी, काम भी करती थी, मगर yogi adityanath के राज में पुलिस ही बदल गई है। akhilesh yadav ने किस तरह का तंज किया सुनिए।
पुलिस के लिए भी 100 नंबर दिया था, पुलिस के लिए भी 100 नंबर समाजवादियों ने दिया, लेकिन हमारे बाबा मुख्यमंत्री ने 100 का 112 कर दिया। 100 नंबर 112 हो गया। और पता नहीं क्या किया, पहले तो पुलिस ठीक थी, पहले तो पुलिस ठीक थी, पता जब से नंबर बदला ये भी बदल गए थोड़ा। 100 नंबर था तो ठीक चल रही थी पुलिस, लेकिन जैसे ही 112 हुआ पुलिस भी बदल गई।
मगर yogi adityanath मौजूदा मुद्दों पर बात करने के बजाय इतिहास में जाना पसंद कर रहे हैं। उन्होंने राम भक्तों पर आतंकवादी हमले करने जैसी बातों का जिक्र किया, राम भक्तों पर गोली चलाने जैसे मुद्दों का जिक्र किया जो पुरानी बात हो चुकी है। और सबसे बड़ी बात, आपके पास पौने पांच साल थे तो जिन लोगों ने गोलियां चलवाई आपने उन पर क्या एक्शन लिया? इतिहास में रहना चाहते हैं माननीय मुख्यमंत्री, जो कि जिनकी जिम्मेदारी है राज्य को भविष्य का जो है वो दिशा तय करें। देखिए किस तरह से राम भक्त और आतंकवाद, इन दोनों शब्दों को जोड़ डाला उन्होंने।
जिन्ना के डायरेक्ट एक्शन पर जिनका विश्वास है वे दंगा करवाते थे, किसानों को तबाह करते थे, नौजवान की जिंदगी बर्बाद करते थे, आस्था पर प्रहार करते थे। लेकिन जिन्हें अपने अन्नदाता किसानों पर विश्वास है और सरकार ने क्रय केंद्र स्थापित किए, जिनको अपने युवाओं की ऊर्जा पर विश्वास है, उन्होंने प्रदेश में युवाओं के लिए नौकरी के द्वार खोले। और जिन्हें आस्था का सम्मान करना था उन्होंने अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर के निर्माण का कार्य भी आगे बढ़ा दिया। भाइयों बहनों, ये काम पहले भी हो सकता था। आखिर किसने रोका था कांग्रेस को, किसने रोका था बबुआ को और किसने रोका था बुआ को? ये तो पहले भी थे ना, इनको तो पूरा मौका मिला था ना प्रदेश में कार्य करने का।
और दूसरी तरफ अखिलेश ने राज्य की जनता के सामने महंगाई का मुद्दा उठाया। और जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, इस चुनाव में महंगाई और बेरोजगारी ये दोनों मुद्दे भारतीय जनता पार्टी के गले की फांस बन रही हैं।
किस तरह से उन्होंने एक बहुत ही संवेदनशील मुद्दे को उठाया, वो है सरसों के तेल के दाम, करुआ तेल के दाम, और किस अंदाज में उठाया। और मुझे लगता है यह मुद्दा जो है बहुत बुरी तरह से भारतीय जनता पार्टी को चुभने वाला है। सुनिए अखिलेश किस तरह से मुद्दा उठा रहे हैं।
कोई भरा पा रहा है सिलेंडर के नहीं भरा पा रहा है? कितने रुपए का हो गया सिलेंडर आप? एक हजार पहुँच गया। और पेट्रोल सौ पहुँच गया कि नहीं पहुँच गया? ये सरकार रहेगी तो हो सकता है डेढ़ सौ भी पहुँचा दें पेट्रोल। सिलेंडर महँगा, पेट्रोल महँगी, और बताओ कड़ुआ तेल कितना महँगा हो गया, सरसों का तेल। सोचो हिसाब किताब कैसा है भारतीय जनता पार्टी का। जो किसान सरसों पैदा करता है उसको कीमत नहीं मिल रही, जो किसान सरसों पैदा कर रहा है उसको कीमत वहाँ नहीं दे रहे, और जब वही गरीब सरसों का तेल खरीदे तो बताओ कितने रुपए का मुनाफा कमा रहे हैं वो लोग।
दूसरी तरफ मैदान में priyanka gandhi वाड्रा भी थी। मैं जानता हूँ इस वक्त कांग्रेस की तुलना samajwadi party और भाजपा से नहीं की जा सकती, क्योंकि ना उनके पास जमीन पर वैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना जमीन पर ऐसे नेता हैं। इस वक्त अगर कांग्रेस के पास कुछ है तो priyanka gandhi वाड्रा का जो तेवर है, उनका जो आक्रामक तेवर है, उनका जो जुझारू रवैया है, वो है उनके पास। मगर जमीन पर इस वक्त उनके पास नेता नहीं है। मगर बुंदेलखंड की भूमि में उन्होंने याद दिलाया कि किसानों के साथ किस तरह से विश्वासघात किया है, और उन्होंने वादा किया कि जिस तरह से छत्तीसगढ़ में तमाम कर्जे माफ किए गए, क्योंकि उसी मंच पर उनके साथ छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी थे। उन्होंने वादा किया कि जब हमारी सरकार थी और बुंदेलखंड के लिए जो हम पैकेज लेकर आए थे, हम राज्य के लिए वो पैकेज फिर से लेकर आएँगे। किस तरह से priyanka gandhi ने अपनी बात रखी, सुनिए।
आपने देखा कि कांग्रेस की सरकार जब थी तब बुंदेलखंड में एक विकास का पैकेज आया था, उसके जरिए बहुत कार्य किए गए थे। हम ये सब परिस्थितियों को देखकर हमने ये तय किया है कि अगर हमारी सरकार आएगी तो किसानों का पूरा कर्जा माफ किया जाएगा। आपने छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जी से सुना कि उन्होंने कितने कर्ज माफ किए हैं छत्तीसगढ़ में। इससे पहले देश भर में बहत्तर हजार करोड़ रुपए का कर्जा congress party ने माफ कराया।
मैंने priyanka gandhi का भी भाषण सुना दोस्तों। उस पूरे भाषण में मुझे कभी भी कोई जहरीली, कोई बंटवारा पैदा करने वाली बात नहीं दिखाई दी। वो मौजूदा सरकार की आलोचना कर रही थी, जो कि हर किसी का काम है। विपक्ष की आलोचना करने का भी अधिकार मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के पास है। मगर मुख्यमंत्री आदित्यनाथ क्या जरिया ढूंढ रहे हैं दोस्तों? मुख्यमंत्री आदित्यनाथ बांटने, और खाइयां पैदा करने का जरिया ढूंढ रहे हैं, लोगों को बांटने, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि बगैर इसके तो हम सत्ता में आ ही नहीं सकते। और आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी इस तापमान को और आगे बढ़ाएगी। मैंने तीनों नेताओं को आपके सामने रखा, तीनों की आवाजें आपके सामने रखी। अब आप कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री आदित्यनाथ ने और भी बातें कही होंगी, मगर आप उनके सोशल मीडिया हैंडल्स पर जाइए, आप तमाम न्यूज चैनल्स पर जाइए, आप फेसबुक पर जाइए और आप देखिएगा कि खुद योगी और उनका प्रचार तंत्र उनकी कौन सी बातों को जो है प्रोजेक्ट करना चाहता है, जनता के सामने रखना चाहता है। वही बातें जो मैंने आपके सामने रखी, और मैंने इसलिए रखी दोस्तों क्योंकि इनके पास जनता को देने के लिए इसके अलावा कुछ नहीं है। मगर अभी चुनाव एक निर्णायक दौर में पहुंच रहा है और देखना होगा कि आने वाले दिनों में किसका पलड़ा भारी रहता है। और मेरा वादा है दोस्तों कि इस मंच पर मैं आपको तमाम आवाजें सुनाऊंगा, क्योंकि देखिए होता क्या है, आप और हम रोजमर्रा जो तमाम चुनावी भाषण है वो पूरी तरह से नहीं सुन सकते, तो उनका सार, उनकी जो असल बातें हैं वो मैं आपको अपने मंच पर पेश करूंगा। याद रखिएगा, मेरा यह मंच Abhisar sharma आपको तमाम जानकारियां देगा उत्तर प्रदेश के चुनावों पर। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। मेरे इस कार्यक्रम को, मेरे इस यूट्यूब चैनल और फेसबुक पन्ने को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि आपकी बातें मैं आप तक पहुंचा सकूं। नमस्कार।